तो दोस्तों सीधे हम बात करने वाले विप्रो लिमिटेड कंपनी के बारे में। और विप्रो के अंदर दोस्तों आज हमें यहाँ पर जो है वो प्रोविजनली ऑलमोस्ट थ्री परसेंट के अराउंड की एक बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट और उसी के साथ काउंटर के अंदर आज अगेन हमें यहाँ पर जो है वो एक शार्प रिजेक्शन और एक अच्छी खासी नेगेटिव क्लोजिंग भी जो है वो देखने को मिली है। तो देखो दोस्तों, विप्रो के अंदर आप सभी लोगों को पता है कि कल यहाँ पर ये स्टॉक गैप अप के साथ समथिंग अराउंड फोर परसेंट तक पॉजिटिव नोट पे क्लोज हुआ था। एंड आज क्लियरली हमें यहाँ पर जो है वो कल की पूरी की पूरी कैंडल को ओवरकम करके एक नेगेटिव कैंडल बनती हुई देखने को मिली है। और यहाँ पर ये क्या है, एक बियरिश एंगल्फिंग टाइप का कैंडल आज हमें विप्रो कंपनी के लिए देखने को मिल रहा है। अब बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चंस आ रहे हैं कि क्या बोनस की वजह से स्टॉक भागेगा, क्या बोनस के आ, मतलब अगर बोनस अगर कैंसिल हो गया तो क्या स्टॉक के अंदर गिरावट होगी और ये रिजल्ट्स कैसे आएंगे, तो ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। बट आगे बढ़े उसके पहले स्टिल अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लेना एंड बेल आइकन को भी हिट यहाँ पर कर लेना। तो देखो दोस्तों, रिजल्ट्स यहाँ पर आईटी कंपनीज़ के कैसे आ रहे हैं। हमने दो आईटी कंपनीज़ के रिजल्ट्स चेक किए, टीसीएस के एंड यहाँ पर एचसीएल टेक्नोलॉजीज़ के। ये दोनों कंपनी साइज़ में काफ़ी बड़ी है इसलिए मैं नाम ले रहा हूँ, वरना वैसे तो रिजल्ट्स हमने टाटा एलेक्सी के भी चेक किए, लेकिन वो उतनी बड़ी कंपनी नहीं है, उनका उतना ज़्यादा रिवेन्यू यहाँ पर जो है वो अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका वहाँ से नहीं आता, तो उनका परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा। बट अगर हम टीसीएस और एचसीएल टेक्नोलॉजीज़ की बात करें तो उनके नंबर्स हमें डेफिनेटली जो है वो थोड़े से डाउन ही जाते हुए देखने को मिले। तो विप्रो के अंदर भी आपकी एक्सपेक्टेशन सिमिलर रहनी चाहिए कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस हमें थोड़ा सा पुअर देखने को मिल सकता है, but year on year performance अच्छा आना चाहिए, तभी जाके स्टॉक यहाँ पर जो है वो स्टेबल रहेगा। अगर क्वार्टरली ईयरली दोनों परफॉर्मेंस पुअर निकला तो फिर स्टॉक के अंदर अगेन हमें यहाँ पर जो है वो करेक्शन देखने को मिल सकता है। अब सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग कि यहाँ पर क्या विप्रो के आ, अंदर, मतलब अगर मान लो सेवनटीन डेट को, आज से एग्जैक्टली कल नहीं परसों थर्सडे को, जो विप्रो के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग है, राइट, जिसमें मेन एजेंडा है बोनस का, तो अगर मान लो बोनस मिल गया तो क्या शेयर यहाँ से भागेगा? ऐसी कोई ज़रूरी बात नहीं है, क्योंकि हमने और एक एग्जांपल आपके सामने है, आप रिलायंस को जाके देख लो, आप ईज माई ट्रिप को जाके देख लो, ये कंपनी रिसेंटली यहाँ पर जो है वो वन इस टू वन का बोनस इशू कर चुकी है। दोनों में से कौन से शेयर के अंदर तेज़ी आई? किसी के अंदर नहीं, दोनों के दोनों स्टॉक्स यहाँ पर जो है वो फ्लैट परफॉर्म कर रहे हैं। ऊपर से ईज माई ट्रिप के अंदर तो करेक्शन एज इट इज़ चल रहा है। तो देखना ये पड़ेगा कि सेक्टर क्या कर रहा है और बाकी सारी चीज़ों को देखते हुए, ग्लोबल मार्केट्स को देखते हुए यहाँ पर कोई रिएक्शन आएगा। तो आप ये मान के चलोगे कि बोनस की वजह से अगर मान लो बोनस अनाउंस हुआ स्टॉक भागेगा, मैं उससे पहले ख़रीद लेता हूँ और शॉर्ट टर्म में दो तीन दिन में मेरे को अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा, ये चीज़ पॉसिबल भी है और पॉसिबल नहीं भी है, और स्टॉक यहाँ से गिर भी सकता है अगर मान लो बोनस यहाँ पर जो है वो इश्यू नहीं हुआ, या फिर अगर रेशियो जो है वो फेवरेबल नहीं हुआ तो भी शायद से स्टॉक के अंदर हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है। So everything depends upon the results and the corporate event now, और उसके अकॉर्डिंगली ही स्टॉक का प्राइस जो है वो परफॉर्म करेगा। देन टू में अगर आपको शॉर्ट टर्म के लेवल्स दे दो, 560 रेजिस्टेंस है उसके ऊपर स्टॉक स्ट्रेंथ में रहेगा एंड 520 सपोर्ट है उसके नीचे ही हमें विप्रो के अंदर कोई मेजर गिरावट देखने को मिलेगी।